नमस्कार, आज मैं फिर आपके सामने अपराध की एक और घटना लेकर आया हूं। आज के अपराध की घटना भी हालिया है, एकदम हाल की है, हाल फिलहाल की है। प्रदेश है गुजरात, जिला है अहमदाबाद से सटा हुआ खेड़ा जिला। खेड़ा जिला के नादियाद तालुके के चकलासी गांव में 24 दिसंबर रात में 10 बजे एक सूचना आई कि बीएसएफ में 28 साल से सेवा दे रहे मेलाजी भाई वाघेला की कुछ लोगों ने पीट पीट कर हत्या कर दी। पुलिस मौके पर गई। मौके पर पुलिस ने देखा कि वहां जो लोग थे, जो लड़ाई झगड़ा हुआ था, वो सब हॉस्पिटल के लिए चले गए हैं। पुलिस हॉस्पिटल गई। हॉस्पिटल में ये पता लगा कि मेलाजी भाई वाघेला ब्रॉट डेड थे। उनकी पत्नी मंजुलाबेन वाघेला सीरियसली इंजर्ड हैं और उनका एक लड़का नवदीप, उसको भी काफी चोटें लगी हैं। पुलिस ने ये कहा कि आप इलाज करा लें और सवेरे थाने पर आकर इसकी डिटेल दें, इसकी शिकायत करें या इसकी प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराएं। मंजुलाबेन वाघेला ने कहा कि हम कोशिश करते हैं कि रात में ही, अगर डॉक्टर अलाउ करेंगे तो रात में ही पूरी शिकायत आकर दर्ज कराएंगे। इस बीच उन्होंने मुजवानी सारी बात बता दी। पुलिस अपने एक्शन में आ गई और 25 तारीख की सुबह सुबह, 25 दिसंबर 2022 की सुबह सुबह मंजुलाबेन वाघेला ने थाने पर जो उन पर आप बीती थी वो पूरी बात बताई। चकलासी थाने में उन्होंने बताया कि मैं अपने पति मेलाजी भाई वाघेला, दो बेटों नवदीप, हनुमंता और भतीजे चिराग के साथ नाडियाड के वाणीपुरा गांव में दिनेश जाधव के घर गई थी। उनके बेटे शैलेश उर्फ सुनील को ये बताने के लिए कि वो उनकी बेटी की वीडियो वायरल करके अच्छा नहीं कर रहा है, उसको तुरंत डिलीट कर दे। इस पर दिनेश जाधव अरविंद जाधव, दिनेश के भाई छाबा भाई जाधव, सचिन अरविंद भाई जाधव और परिवार के दूसरे लोगों ने मिलकर मेलाजी भाई वाघेला पर चाकुओं से, लाठी और डंडों से हमला कर दिया। मैं उनको बचाने के लिए उनके ऊपर लेट गई। मेरे ऊपर भी लाठियों और डंडों से चोट पहुंचाई गई। मुझे बचाने के लिए मेरे ऊपर मेरा बेटा नवदीप चिपट गया, लेट गया, लेकिन उसको भी उन लोगों ने नहीं छोड़ा। बहरहाल पुलिस ने आईपीसी की धारा 302, 307, 323, 504, 142, 43, 147 इस आईपीसी के तहत शिकायत दर्ज कर ली और विवेचना शुरू कर दी। सूचना के मुताबिक इन सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। शिकायतकर्ता मंजुला बेन वाघेला ने जो बात बताई, जो डिटेल बताई, वो बहुत सोचने वाली है, जघन्य है, दिल को कचोटने वाली है, परेशान करने वाली है और हम अब किस तरफ जा रहे हैं इस पर विचार करने वाली है। मंजुला बेन वाघेला ने बताया कि उनके पति इस समय बीएसएफ में मेहसाणा में तैनात थे, लेकिन उनका तबादला बाड़मेर, राजस्थान के बाड़मेर में हो गया था। तबादले के बीच में यानी रिलीविंग और ज्वाइनिंग के बीच में जो 15 दिन की छुट्टियां मिलती हैं, वो छुट्टियों में घर आए थे। घर आने पर उनके बेटे नवदीप ने ये बताया कि वो एक शादी में अहमदाबाद गया था। वहां उसके साथ के कुछ लड़के अपने मोबाइल पर एक वीडियो देख रहे थे। नवदीप ने कहा कि मैं भी उनके पास गया और मैंने उनसे ये कहा कि एक तुम लोग क्या देख रहे हो, मुझे भी देखना है। लड़कों ने फौरन मोबाइल ऑफ कर दिया और ये कहा कि तुम नहीं देख पाओगे। मैंने मजाक किया, जब तुम देख सकते हो तो मैं क्यों नहीं देख सकता। बातचीत में उन लोगों ने बताया कि तुम्हारे बहन की गंदी वीडियो है, तुम नहीं देख पाओगे।
उसने मोबाइल छीन लिया। मोबाइल छीनकर उसने ये कहा पहले कि नहीं, वो मेरी बहन नहीं हो सकती। इस पर उसने जब उन्होंने ऑन किया तो छीन कर देखा वो उसकी बहन की ही गंदी वीडियो थी। उनकी बहन नाबालिग थी और कक्षा 10 की छात्रा थी। वहां से भागकर वो घर आया। घर में उसने अपनी मां मंजुलाबेन वाघेला को ये बात बताई। इसी बीच छुट्टी पर मेलाजी भाई वाघेला 15 दिन की छुट्टी पर घर आ गए। घर आते ही उनकी पत्नी यानी मंजुलाबेन वाघेला ने बताई कि उनकी बेटी की कोई वीडियो वायरल हुई है, नवदीप ने देखी है, खराब वीडियो है। नवदीप ने यह भी बताया है कि ये वीडियो किसकी है। वीडियो शैलेश उर्फ सुनील दिनेश यादव का बेटा जो है, नादियाद के वाणीपुरा गांव का रहने वाला, उसने ये वीडियो बनाई है। ये सुनते ही मंजुलाबेन वाघेला बताती हैं कि उनके पति बाहर आंगन की तरफ जाकर बैठ गए। वो जमीन पर एक टक देखते रहे। उनके लिए चाय बनाकर मंजुलाबेन ले आई, उन्होंने नहीं पिया और वो बिल्कुल जैसे एक चुप हजार चुप। मंजुलाबेन वाघेला बताती हैं कि मेरी शादी जब मैं 7 साल की थी तभी हो गई थी। उसके बाद 7वें साल मेरा गौना हुआ। उस समय तक मुझे शादी ब्याह के बारे में भी नहीं पता था। मैंने पहली बार अपने पति को जब मेरे गौने में विदाई हुई थी तब मैंने देखा था और तभी मुझे पता लगा कि ये बीएसएफ में ड्यूटी करते हैं, बीएसएफ के जवान हैं। कुछ सालों तक हम लोगों के जब कोई संतान नहीं हुई तो हम दोनों लोग वैष्णो देवी गए और फिर शादी के 10 साल बाद हम लोगों को संतान हुई। एक एक करके कुल 4 बच्चे हुए, 3 बेटे और एक ये बेटी जो तीसरे नंबर की थी।
उसने बताया कि पिता का अपनी बेटी से बहुत लगाव था। पिता अपनी बेटी को सबसे अधिक, सारी संतानों में सबसे अधिक चाहते थे। चाट के लिए अगर वो 20 रुपए मांगती थी तो उसे 200 रुपए देते थे। उससे कभी नहीं पूछते थे कि बाकी पैसे कहाँ खर्च हुए। और अभी उन्होंने कुछ दिन पहले जब ट्रांसफर के पहले आए थे तो उन्होंने कहा था कि 10वीं में अगर वो बहुत अच्छे नंबर लाएगी तो उसे स्कूटी भी दिला देंगे, जिससे वो आराम से अपने स्कूल आ जा सके। इसीलिए उसके बारे में ऐसी बात सुनकर वो जैसे संज्ञा शून्य हो गए हों। काफ़ी देर तक उनकी मान मनोवल के बाद हम लोगों ने हमने ये कहा कि चलिए इसकी शिकायत पुलिस में करते हैं और पुलिस ही इसका हल बताएगी कि आखिर क्या होगा। हमें तो इसके बारे में बहुत जानकारी नहीं है कि वीडियो वायरल क्या है, कैसे रुकेगा या क्या करना चाहिए। मेरे पति ने कहा कि नहीं, हम पुलिस में नहीं जाएंगे, पुलिस में जाएंगे हमारी और बेटी दोनों की बदनामी होगी, कल को हमें शादी करनी है। मैंने और किसी काम के लिए नहीं, लेकिन बेटी की शादी के लिए अभी से पैसे बचाने शुरू कर दिए हैं। मैंने अपने यहाँ जवानों की बेटियों की शादी में अंदाज लगाया है कि 25-30 लाख रुपए खर्च करते होते हैं। इसलिए मैं नहीं चाहता कि शादी से पहले गांव में, मोहल्ले में, समाज में ये हल्ला हो जाए कि उसके साथ ऐसा हुआ है या उसने ऐसा किया है। हमारे विचार से हम लोगों को उसके घर चलना चाहिए। अगले दिन हम लोग लड़के के घर पहुंचे, क्योंकि नवदीप ने दोस्तों के माध्यम से ये बताया था कि वो रहने वाला बानीपुर का रहने वाला है और दिनेश यादव का लड़का है। मंजुला बेन बताती हैं कि मैं, मेरे पति और मेरा बड़ा बेटा नवदीप, हम तीनों लोग उसके घर गए। घर वालों से पूछा कहाँ है सुनील, शैलेश और सुनील। घर वालों ने कहा वो घर पर नहीं है। मंजुला बेन ने से पूछा गया कि क्या दोनों एक साथ पढ़ते थे? बोले नहीं, दोनों की मुलाकात सोशल मीडिया पर हुई थी। उसने पूछा, जो घर वाले उसके मिले तो उन्होंने पूरी बात बताई। उन्होंने कहा कि देखिए उसको बुलवा दीजिए, हमारी बात करा दीजिए, हम नहीं चाहते हैं कि वो हमारी बेटी के उसको जो वायरल जो वीडियो है वो और वायरल करे, उसको वो तुरंत का तुरंत डिलीट कर। उनके घर वालों ने कहा ये वही बता सकता है, हमें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। उस दिन फिर ये तीनों वापस लौट आए चकलासी गांव, अपने गांव। लेकिन रास्ते में उन्होंने मंजुला बेन ने अपने पति से कहा कि इतनी सीरियस बात हम लोग बता रहे थे, उनके घर वालों के ऊपर कोई बहुत फर्क नहीं पड़ रहा था, ये इस बात को सीरियसली नहीं ले रहे थे। उनके लिए ऐसा लग रहा था जैसे उन्हें जानकारी है और उसमें अपने बेटे की कोई गलती महसूस नहीं करते हैं। अगले दिन हम लोग फिर गए। तारीख थी 23 दिसंबर। फिर यही बताया गया कि वो घर पर नहीं है। फिर थोड़ा सा उन्होंने ये कहा कि भाई जब मैं कह देता हूं कि लड़का घर पर नहीं है तो हमें किस्सा कहानी क्यों सुनाते हैं, लड़के से बात करिए वही बताएगा। और लड़की के बारे में भी कुछ टिप्पणियां की। इससे मेलाजी भाई वाघेला आहत हुए। उन्होंने कहा नहीं, हम लोग वापस चलते हैं। वो लोग फिर घर लौट आए। मंजुला बेन बताती हैं कि 24 दिसंबर को हम खेत से अपना काम करके जब वापस लौट के आए तो देखा कि बच्ची के पिता ने दिन में कुछ भी नहीं खाया है। वो चुपचाप संज्ञा शून्य से बैठे हुए थे। मैंने उनसे कहा कि अब मत परेशान होइए, हम लोग पुलिस में क्यों नहीं चलते हैं, हम पुलिस में चलेंगे, पुलिस जरूर इस समस्या का कोई न कोई समाधान निकालेगी। इस पर मेलाजी भाई वाघेला ने कहा कि नहीं, हम अंतिम बार फिर ट्राई करते हैं। पिछली बार उन्होंने जो बच्ची के बारे में कहा है हम भी उसका जवाब देंगे कि आप बिना अपने बेटे से बात किए हुए या बात कराए हुए इस तरह की बात कैसे कर सकते हैं। लिहाजा इसलिए उस दिन मैंने मना किया कि दो बार जा चुके हैं, तीसरी बार जाना और बार बार एक ही बात कहना अच्छा नहीं लगता। आप आराम करिए, खाना खा लीजिए, कल हम लोग थाने पर चलेंगे। वो नहीं माने। उन्होंने नवदीप, हनुमंता और भतीजे चिराग को लेकर फिर एक बार उसी तरफ रुख किया, नाडियाड के वाणीपुरा गांव में। हम सभी लोग पहुंचे। पहुंचने पर यह अंदाज लगा कि शायद उनका बेटा सुनील घर पर ही है। हम लोगों ने फिर रिक्वेस्ट की कि एक बार बुलवा दीजिए। उन्होंने साफ मना कर दिया कि वो घर पर नहीं है, जब वो नहीं है तो हम कहां से बुलवा दें।
मेलाजी भाई वाघेला ने कहा, नहीं, मुझे लगता है कि वो घर पर ही है, हमें सिर्फ बात करनी है, हमें कुछ नहीं करना है, हमें उससे रिक्वेस्ट करनी है कि मेरी बेटी की इज्जत का सवाल है। फिर वहीं पर बातचीत शुरू हुई। मां ने कहा कि भाई, किसी लड़की की खराब वीडियो बनाकर वायरल करना ये कहां तक जायज है, क्या दुश्मनी है हमारी आपकी, क्यों वो ऐसा कर रहा है, चलो वो नहीं है, आप हमारी तरफ से उनसे कह दीजिएगा, उससे बच्चे से, कि उसको डिलीट कर दे, लोग हमारा मजाक उड़ा रहे हैं, हमारे बेटे ने वो वीडियो देखी है, कोई भी भाई ये वीडियो नहीं देख सकता। जैसे ही उसने पहचान लिया कि ये उसकी बहन ही है, उसके बाद उसने वीडियो नहीं देखी है। इतना कहते ही जैसे ही ये चलने को हुए, उसी समय एक साथ 7-8 लोगों ने हमें, मंजुला बेन बताती हैं, हमें घेर लिया। किसी ने गर्दन पकड़ी और किसी ने कमर, फिर दनादन चाकू से उसकी गर्दन पर वार करने लगे। उसका गला मेरी आंखों के सामने ही काट दिया। फिर लाठियों से पीटने लगे। मैं अपने पति के ऊपर गिर गई, मेरी पीठ पर भी दसियों लाठियां पड़ी हैं। मुझे बचाने के लिए मेरा बेटा नवदीप मेरे ऊपर मुझको कवर किया उसने ऊपर से आकर, उसे भी काफी चोट लगी है। किसी संभ्रांत व्यक्ति ने 108 नंबर की एम्बुलेंस को कॉल किया। हम सभी लोग एम्बुलेंस से हॉस्पिटल पहुंचे। वहां पहुंचने पर हम बेहोश थे। जब हमें होश आया तो मैंने अपने भतीजे महेश को फोन किया। महेश ने मेरे बड़े बेटे को खबर की। डॉक्टर्स पहले ही बता चुके थे कि मेलाजी भाई वाघेला की मृत्यु हो चुकी है और ये भी बता चुके थे कि पुलिस को खबर हो गई है, पुलिस वहां पहुंच गई है, थोड़ी देर में पुलिस आप लोगों से बातचीत करने हॉस्पिटल भी आएगी। और फिर वो सारी बात बताई मैंने। इतनी देर में एफआईआर क्यों हुई? पुलिस का ये कहना था कि उन लोगों को चोट लगी थी। मैंने उनसे कहा कि यहाँ आप अगर एफआईआर लिख सकें तो डॉक्टर्स ने मना किया कि अभी ये पूरी तरह होश में नहीं है, कल इनको सुबह बुलाकर एफआईआर करा लीजिएगा, इस समय एफआईआर करने लायक इनकी स्थिति नहीं है। लेकिन एफआईआर तभी हुई जब ये लोग थाने पर गए। एफआईआर कराते समय मंजुला बेन ने पुलिस से यह भी अनुरोध किया कि पहले आप हत्या के इस मामले की विवेचना करें, आप बार बार वीडियो की बात क्यों कर रहे हैं? पुलिस वहां कह रही थी कि पहले हम वीडियो की जांच करेंगे, किसने किया, कैसे किया, आप लोग क्यों गए, पहले हम इसकी जांच करेंगे फिर हत्या वाली जांच करेंगे। लेकिन मंजुला बेन बताती हैं कि बीएसएफ के जो इनके कमांडेंट हैं उनसे संपर्क किया गया और उनसे कहा गया कि देखिए मेरे पति की या सर्विंग बीएसएफ ऑफिसर की हत्या हुई है, लेकिन पुलिस पहले कहती है कि नहीं साहब, वीडियो वायरल का मामला हम पहले देखेंगे। बीएसएफ के अधिकारियों ने स्थानीय पुलिस अधिकारियों से बात करके, हस्तक्षेप करके और कहा कि पहले आप हत्या के मामले को तुरंत देखें, मुलजिमों को गिरफ्तार करें। तब 29 दिसंबर को उस लड़के की गिरफ्तारी हुई जिसने ये वीडियो वायरल की थी, और फिर उसके बाद ये भी पता लगा कि बाकी 7 लोगों की गिरफ्तारी भी हो गई, ऐसा मंजुला बेन ने बताया। गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने उस बच्ची को थाने पर बुलाकर बातचीत की कि दरअसल हुआ क्या था। बच्ची ने यह बताया कि उनके पिता ने उन्हें एक मोबाइल फोन खरीद कर दिया था और यह कहा था कि अगर हाई स्कूल में अच्छे नंबर आएंगे तो एक स्कूटी और 1 लाख रुपए का जो मोबाइल फोन आता है वो खरीद कर देंगे। मोबाइल फोन पर बात करते करते उसकी मुलाकात इसी सुनील उर्फ शैलेश से हुई, जो रहने वाला था बानीपुर का, नादिया जिले का। बातचीत करते करते ये बात उनकी Instagram पे, पहले Facebook पे शुरू हुई और फिर Instagram पे बातचीत होने लगी। बातचीत करते करते उसने इसका पासवर्ड ले लिया Instagram का, और फिर अचानक एक दिन उसने एक स्क्रीनशॉट इस चैट की हमको भेजी जो मैंने कभी की नहीं थी, लेकिन आईडी मेरी थी जिससे मेरी तरफ से लिखा गया था और आईडी उसकी थी जिसने उसका रिप्लाई किया था। मैं चकरा गई कि जो चीज मैंने कभी कही नहीं, की नहीं, ये वो कैसे हमें भेज रहा है। इसके पहले कि हम उससे बात करते कि ये मेरी चैट नहीं है, उसने कहा ठीक है तुम जवाब देती रहना, मैं इसको वायरल कर रहा हूं। मैं डर गई कि मेरे पिता सबसे पहले मुझ पर नाराज होंगे कि इसलिए मैंने तुमको मोबाइल फोन दिया था कि तुम इस तरह की अश्लील चैट लड़कों से करो। फिर उसने शर्त रखी कि तुमको मेरे पास आना होगा।
बार बार वो यही धमकाता रहा कि अगर तुम मेरे पास नहीं आई तो मैं ये चैट वायरल कर दूंगा। बच्ची ने बताया कि मैं डर गई, मैं उसके पास गई करीब 1 महीने पहले। उसने मेरी कुछ वीडियो बिना मेरी मर्जी के जबरदस्ती बनाई और हर बार यही कहता रहा कि ऐसा नहीं करोगी तो ये चैट वायरल होगी, किसी को मुंह दिखाने काबिल नहीं रहोगे। मैं ये बता दूं कि वो लड़का यानी शैलेश उर्फ सुनील, वो करीब 19-20 साल का था, यानी बालिग था। बच्चे की उम्र से कहीं ज्यादा उम्र का था। इसके पहले कि वो अपने घर चकलासी पहुंचती, उसने मोबाइल पर रिकॉर्ड की हुई वो वीडियो भेज दी और ये कहा कि अब चैट का कोई मतलब नहीं है, अब तुम्हारी असली वीडियो मेरे पास है, अब मैं इसको वायरल करूंगा। फिर उसने 4 दिन बाद की एक डेट बताई कि इस डेट को मुझे फलां जगह पर मिलना। तब मैंने साफ मना कर दिया कि बहुत हो गया, अब मैं कहीं नहीं आ सकती, तुम्हारे पास तो कतई नहीं आ सकती। उसने कहा तुम्हें अंजाम भुगतना पड़ेगा। 6-7 दिन तक वो मुझे धमकाता रहा, लेकिन एक दिन उसने यही चैट मेरी 2-3 जानने वाली लड़कियों को भेज दी। उन्होंने फौरन मुझे वीडियो, चैट नहीं वीडियो भेज दी। उन्होंने मुझे भेजी कि ये शैलेश ने हम लोगों को तुम्हारी एक वीडियो भेजी है। वो बार बार यही कहती रही हमारी फ्रेंड्स, हमारी दोस्त, कि तुम्हें ये सब करने की क्या ज़रूरत थी। और इसी बीच मेरे भाई नवदीप को भी उसके कुछ दोस्तों ने ये वीडियो दिखा दी। पिताजी का ट्रांसफ़र हो गया था, वो घर आए थे। उनको जब पता लगा तो वो समझाने के लिए बार बार 3 बार उसके घर गए थे। अंतिम बार जब गए तो उन्होंने हमारे पूरे घर वालों को बेइज्जत भी किया और लाठियों से पीट पीट कर उनकी हत्या भी कर दी। एक वीडियो उसका, बच्ची का, ब्लर्ड फेस के साथ इंटरनेट पर है जिसमें वो कह रही है कि मैं कक्षा 10 में पढ़ती हूँ, अच्छे रिजल्ट के लिए मैंने काफ़ी पढ़ाई की है, मैं एक नर्स बनना चाहती थी, लेकिन अब मेरी पढ़ने में कोई दिलचस्पी नहीं है, शायद मैं आगे अब पढ़ भी नहीं सकती। मैंने केवल दोस्त बनाया था, इसलिए और इसके लिए मुझे अपने पिता को खोना पड़ा है, जिसे मैं जीवन भर कभी नहीं भूलूंगी। ऐसा कहा जाता है कि 1 तारीख को पुलिस ने इन सभी 7 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। मैंने आपको इनके नाम भी बताए हैं कि ये कौन कौन लोग हैं। दिनेश जाधव यानी लड़की के बाप, सॉरी लड़के के बाप, बानीपुर का अरविंद जाधव, छाबा भाई जाधव, सचिन अरविंद भाई जाधव, इन लोगों को हत्या, बलवा और जान से मारने की धमकी वाले तमाम धाराओं में गिरफ्तार करके कल ही जेल भेजा गया है। आज की घटना में फिर सोशल मीडिया की वजह से एक जवान, एक सशस्त्र बल का अधिकारी बेवजह मारा गया, बेवजह मारा गया, सिर्फ इसलिए कि उसको अपनी बेटी की चिंता थी, और चिंता ये भी कि उसकी इज्जत न खराब हो, उसका पढ़ाई से मन न उचटे, लोग मेरी बेटी की इज्जत के बारे में उंगलियां न उठाएं। वो उन लोगों को रोकने गया था जिन्होंने वीडियो वायरल की थी। कहने गया था कि बहुत हो गया, अब इसको डिलीट कर दो, हमारी और बच्ची की इज्जत खराब हो गई है। पूरा परिवार गया था लड़के वालों के यहां कि अब ये वीडियो डिलीट करा दीजिए, लेकिन इतना नागवार गुजरा अपने बेटे के ऊपर ये लांछन या ये आरोप कि उसने लड़की की न्यूड वीडियो बनाई है कि उन लोगों ने पीट पीट कर मेलाजी भाई वाघेला की हत्या कर दी। अब देखिए, मैं बार बार हजार बार बता चुका हूं, सोशल मीडिया से दूर रहिए। लड़की बच्ची थी, हाल ही में उसके पास मोबाइल फोन आया था।
अलग दुनिया है, मैं बताता हूं, वर्चुअल वर्ल्ड है ये। मोबाइल की एक स्क्रीन पर आप पूरी दुनिया देख रहे हैं, तरह तरह के लोगों को देख रहे हैं, तरह तरह के वाकये देख रहे हैं, तरह तरह की ट्रिक्स देख रहे हैं, सब देख रहे हैं, लेकिन फिर भी आप समझ नहीं पा रहे हैं कि आप कहां उलझते चले जा रहे हैं। अब देखिए, एक नया आज की घटना में एक नया फार्मूला सोशल मीडिया पर ब्लैकमेल करने का आया। जैसे बातचीत करते करते कि भाई तुम और कितने लड़कों से बात करती हो या तुम और कितने लड़कियों से बात करते हो, तो स्टैंडर्ड आंसर है नहीं नहीं, तुम्हारे सिवा हम किसी और से बात करते ही नहीं। फिर उसका एक स्टैंडर्ड काउंटर क्वेश्चन है, मुझे तुम्हारे पर यकीन नहीं है, ऐसा हो ही नहीं सकता, जरूर कोई ना कोई होगा, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, यही फॉर्मूला है, ये जनरल फॉर्मूला है। उधर से कि नहीं नहीं भाई याद वो करो, यकीन करो कि तुम्हारे सिवा किसी से बात नहीं करता या नहीं करती। तो फिर कस्में वादे शुरू होंगे, इनकी कसम खाओ उनकी कसम खाओ, फिर भी यकीन नहीं। तो कहते हैं ठीक है तुम अपना पासवर्ड दो मुझे, मैं तुम्हारी फ्रेंड लिस्ट चेक करूंगा, चैट हिस्ट्री चेक करूंगा। और फिर जो कमजोर हुआ वो इस जाल में फंस गया, उसने पासवर्ड दिया। इस केस में बच्ची को जब इस तरह से चारों तरफ से इमोशनल ब्लैकमेल किया गया, उसने पासवर्ड दे दिया। जब पासवर्ड दे दिया तो आईडी खोल दी, लड़की की उस आईडी से अपनी आईडी पर मैसेज करने शुरू किए, खराब वाले गंदे वाले मैसेज, और फिर दूसरी तरफ से उसकी रिप्लाई या उसकी जो और गंदगी होती उस तरह के मैसेज देने शुरू किए। बड़ा नेचुरल है कि ऐसे समय में किया गया होगा जब वो बच्ची सो गई होगी या उसका फोन किसी दूसरे के हाथ में होगा। अब खुद ही वो लड़की की तरफ से मैसेज और खुद ही खुद की तरफ से उसकी रिप्लाई या चैट को जैसे भी और रंगीन बनाया जा सकता है। फिर एक एक करके इस चैट हिस्ट्री की स्क्रीनशॉट ले ली।
और घंटे भर बाद फिर सारी चैट डिलीट कर दी। अगले दिन उसने फिर जब अपना चैट बॉक्स खोला होगा तो उसने कहा होगा, जरूर कहा होगा कि भाई ये चैट कहाँ से डिलीट कैसे किसने किया। उसने कहा तो पासवर्ड तुमने दिया था, मैंने सोचा कि तुम बेवकूफ़ी करती हो, चैट डिलीट नहीं करती, मैंने चैट डिलीट कर दी। बच्ची ये बात समझ नहीं पाई और दूसरे दिन उसे पूरा खेल समझ में आ गया जब एक स्क्रीनशॉट में दोनों के बीच की चैट उसने भेजी, और चैट भी वो जो लड़की ने कभी की नहीं थी, लेकिन उसके पास सिवा ब्लैकमेल होने के दूसरा कोई चारा नहीं था। डर ये कि मुझे मोबाइल फोन मेरे पिता ने पढ़ने के लिए दिया है। ये घर घर के बच्चों की कहानी है। कोई ध्यान दे पाता है, कोई ध्यान नहीं दे पाता है। इसीलिए मैं कहता हूं कोई विश्वास करे न करे, पासवर्ड कभी शेयर मत करिए। आप बिल्कुल सही हैं, आप जो कह रहे हैं वो 100% सही है, ये आप भी जानते हैं, तो फिर पासवर्ड किस बात के लिए शेयर कर रहे हैं? अगले पे ये विश्वास पैदा करने के लिए कि नहीं तुम्हारे सिवा मैं किसी और से बात नहीं करता या तुम्हारे सिवा मैं किसी और से बात नहीं करती, और पिता की हत्या हो जाती है। सोशल मीडिया पर लिमिट्स खुद तय करें कि हम इसके आगे नहीं जाएंगे या इतने से इतने तक की बात के आगे कोई कुछ भी कहे हमें इससे आगे नहीं बढ़ना है। लेकिन अगर आप अपनी ही बनाई हुई लिमिट्स को क्रॉस करेंगे या सामान्य रूप से बताई गई लिमिट्स को क्रॉस करेंगे तो ऐसे ही गंभीर परिणाम भुगतने होंगे जैसा आज की घटना में हुआ है। अब मुझे लगता है कि मैं बार बार वही बात कहूं अच्छा नहीं लगता। kissagoi कल हमारे एक बहुत ही सुधी श्रोता ने यह बताया, और कल के कमेंट में पढ़िएगा, उसने ये लिखा है कि मैं शपथ खाता हूं कि मैं सोशल मीडिया से दूर रहूंगा। दोस्ती, दोस्तबाजी, लड़की, लड़का, किसी से कोई बात नहीं करूंगा। मोबाइल फोन का इस्तेमाल सिर्फ अपनी पढ़ाई से संबंधित जानकारी के लिए करूंगा।
इतने लोगों में सिर्फ एक व्यक्ति ने कहा, हम ये कहते हैं कि अगर उन्होंने सही कहा है तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। मैं kissagoi परिवार के लोगों से बार बार कहता हूं, बार बार अनुरोध करता हूं, समझा चुका हूं, आगाह करता हूं, लेकिन अब मैं क्या बताऊं, ऐसे जैसे आज है कि दिल है कि मानता नहीं। काबू में रखिए उसको, कब्जे में रखिए उसको, बहकने मत दीजिए, जाल में मत फंसिए। क्यों आप अपने लिए आफत मोल ले रहे हैं? क्यों आप अपने परिवार की बदनामी का सामान खुद तैयार कर रहे हैं? मत करिए ऐसा। आशा है आप मेरी इस बात से सहमत होंगे। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।
बाप बेटियां शेर, बाप का शेर का मुकुट होती है। हमारा लड़का नवदीप का मोबाइल में वीडियो आया और वो पूरी वीडियो लड़की की नहीं देख पाए और आके बाहर कुर्सी में बैठ गए, निराश हो के बैठ गए। मेरा नाम मंजिला बेन मेलाजी भाई वाघेला और मेलाजी भाई की पत्नी मंजिला बेन वाघेला। मेरी शादी 7 साल में हुई थी। हम 13 साल के साथ आए तो हम जब घर आए थे तो पहली बार हमारा पति को नौकरी मिला था। हमारा लड़का नवदीप का मोबाइल में वीडियो आया तो उसने उसका भाई बहन ने दिखाया कि देख तेरी बहन है। फिर मेरे को घर आके बताया देख तेरी लड़की का ड्रामा। तो फिर उसका पापा बाजार गए थे लहसुन डालने के लिए, तो वो आया और फिर क्या हो रहा है मेरी लड़की के साथ, क्या बात कर रहे हो, ऐसे करके सभी को डाला तो कोई बोला नहीं कुछ नहीं, ऐसे सुरमुर हो गए। और वो पूरी वीडियो लड़की की नहीं देख पाए और आके बाहर कुर्सी में बैठ गए, निराश हो के बैठ गए। तो मैंने बोला पुलिस केस कर लो, तो बोला नहीं पुलिस केस नहीं करना, आगे बात बढ़ेगी, और उससे समझाने से ही उसका सुलझन हो जाएगा। तो जब हम इधर से गए तो उन लोग को ऐसे 6-7 लोग ऐसे बैठे रहे थे। तो इसका पापा बोला लड़का आया तो समझा देना, नहीं आया है तो सुबह में उसको हाजिर कर देना, हमारे को वो उसके पास ही डिलीवर करवाना है वीडियो जो वायरल किया है वो। ऐसे बात करके हम जैसे वापस मुड़ रहे थे तो ऐसे 20-25 आदमी ऐसे हमला कर दिया।
पहले मेरा पति को सिर में आगे भी मारा और पीछे से मारा, तो वहाँ पे उसका मरण हुआ था। बचाने गए तब ये मेरे हाथ में भी मारा लाठी। नवदीप को गंभीर तरह से मारा, उसको सीरियस केस में ही उतार दिया उसने मार मार के। तो जब मेरे को होश आया तो मेरे पति को मैंने पहले नाक पे हाथ रखा तो ऐसे श्वास ले रहा है नहीं। फिर उसके पर मैंने वो छाती पे हाथ रखा तो उसका धड़कन ऐसे थोड़ा थोड़ा चल रहा था। इसका पापा का मोबाइल मेरे पास था तो निकाल के मेरा भतीजा को फ़ोन किया कि भतीजा हमको इधर कोई बचाने वाला नहीं है, जल्दी से जल्दी आओ और हमको हॉस्पिटल पहुंचाओ। तो फिर मेरा भतीजा आया 108 लेके, फिर मैं हमको सिविल हॉस्पिटल नडियाद पहुंचाया गया। बाप बेटियां शेर, बाप का शेर का मुकुट होती है। सरकार के पास अभी हमारी वही मांग है कि जल्द से जल्द हमारा पति का बदला लिया जाए और उसकी आत्मा को शांति मिले।